Hello students and Jai Hind. I welcome you all to Magnet Brains. I hope so आप सब लोग बहुत अच्छे से हैं, बहुत खैरियत से हैं और अपना बहुत ध्यान रख रहे हैं। सो लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने बात करी थी संथल्स के बारे में कि किस तरह से संथल्स ने अपना पूरा का पूरा जो सेटलमेंट्स वगैरह हैं राजमहल हिल्स में किस तरीके से बनाई थी और उसके बाद में किस तरह से वो वहाँ पे फ्लरिश कर गए और उसके बाद में फिर किस तरीके से उन्होंने वहाँ पर ईस्ट इंडिया कंपनी और ज़मींदार और मनी लेंडर्स वगैरह के खिलाफ रिवोल्ट वगैरह भी किया था और उसके फिर नतीजे वगैरह क्या हुए, सारी बातें हम लोगों ने देखकर लास्ट लेक्चर में ख़त्म करी थी। <coughs> आज हम लोग एक नए टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं जिसमें हम लोग ये देखेंगे कि वो व्यक्ति जिसको ईस्ट इंडिया कंपनी ने राजमहल हिल्स में भेजा था सारी चीज़ों को रिकॉर्ड करने के लिए, पूरा राजमहल हिल्स में क्या क्या है, क्या क्या नहीं है, क्या नेचुरल रिसोर्सेज हैं, किसका क्या यूज़ हो सकता है, क्या नहीं हो सकता, ये जो सारी चीज़ें रिकॉर्ड करने के लिए जिस व्यक्ति को भेजा गया था, जिसका अभी तक बार बार नाम आ रहा है, जिसका नाम है बुकानन। बुकानन का जो अकाउंट है उसको हम लोग थोड़ा सा पढ़ेंगे। हम लोग ये देखेंगे कि बुकानन ने किस माइंडसेट के साथ में, किस बेंट ऑफ माइंड के साथ में, किन इंटेंशंस के साथ में ये यात्राएं करी थी और जो भी रिकॉर्डिंग उसने राजमहल हिल्स की करी है, जो भी राजमहल हिल्स के बारे में उसके डिस्क्रिप्शन या विवरण हमको देखने को मिलते हैं, उनका क्या मोटिव था, क्या मतलब था और उनमें जिन चीज़ों को डाला गया है किस इंटेंशन के साथ में डाला गया। So now without any further ado here we begin. तो टॉपिक का नाम रहने वाला है the account of Buchanan. Buchanan का अकाउंट या बुकानन ने जो भी लेखा जोखा छोड़ा है उसके बारे में हम लोगों ने इस पर्टिकुलर टॉपिक में बातचीत करनी है। <clears throat> हालांकि बुकानन का जो पूरा का पूरा अकाउंट है, जब हम लोग उसको पढ़ते हैं, बुकानन के पूरे के पूरे अकाउंट को पढ़ते वक्त हम लोगों को एक बात समझ में आती है कि ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है और हमारे काफ़ी ज़्यादा काम का है। उस वक्त के टाइम पीरियड की जो भी परिस्थितियां थी उनको अगर आपको समझना है तो उसमें बुकानन का जो अकाउंट है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट और काफ़ी निर्णायक रोल जो है अदा करता है। मगर फिर भी बुकानन ने जो भी विवरण वगैरह अपना छोड़ा है, जो भी अकाउंट वगैरह लिखकर छोड़ा है, इसमें हमको पढ़ते वक्त एक बात का ध्यान रखना है या फिर ये बात हमको नहीं भूलना चाहिए कि बुकानन अल्टीमेटली था तो ईस्ट इंडिया कंपनी का एम्प्लॉय, EIC का मतलब यहाँ पर ईस्ट इंडिया कंपनी है। तो in spite of the fact कि बुकानन का अकाउंट बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंटरेस्टिंग है और वो उस वक्त में राजमहल हिल्स के बारे में हमारी नॉलेज को इन्हांस करता है, हमारी अंडरस्टैंडिंग को बढ़ाता है, उस वक्त की परिस्थितियों को समझने में मदद करता है, मगर सब होने के बाद में भी बुकानन अल्टीमेटली अंत में एंड ऑफ the day था तो ईस्ट इंडिया कंपनी का एक एम्प्लॉय, ईस्ट इंडिया कंपनी का एक मुलाजिम। इस बात को अपने को ध्यान रखना है। उसकी जो ये जर्नी या फिर ये जो यात्राएं थी ये सिर्फ इसलिए नहीं हुई थी कि इसको नेचर से बहुत प्यार था और वो अपनी मन मर्जी से घूमने या पिकनिक मनाने आया था ना, उसकी ये इच्छा थी कि जो चीजों को मैं नहीं जानता हूं, जिन इलाकों को मैंने नहीं देखा है, जो अननोन है, उसकी मैं डिस्कवरी करूं, इस तरीके की उसकी कोई डिजायर थी, ऐसा कुछ नहीं था उसकी यात्राओं में। उसके साथ में इनफैक्ट एक मजे की बात यह है कि उसकी सारी यात्राओं का जो खर्चा है ये ईस्ट इंडिया कंपनी ने उठाया था। अब ईस्ट इंडिया कंपनी इतनी बेवकूफ तो नहीं हो सकती कि अपने किसी एक एम्प्लॉय को अगर घूमने फिरने का शौक है तो उससे वो ये बोले कि जा सिमरन जा, जी ले अपनी जिंदगी। उस बेसिस पर ये लोग इनसे कहें कि जा बुकानन जा, जी ले अपनी जिंदगी, जा घूम, तेरे भी पीछे जब घूमने फिरने पर जो खर्चा होगा वो हम लोग करेंगे। ईस्ट इंडिया कंपनी इतनी बेवकूफ तो थी नहीं। अगर उनके किसी एक एम्प्लॉय को उन्होंने इतने लंबी यात्राओं पर भेजा है और उसका पूरा का पूरा खर्चा उठाया है तो इसका कुछ तो मतलब होगा। और उससे ये बोला है कि तुम घूमो फिरो जाकर और जो भी चीजें वहां पे मिलती हैं उसका रिकॉर्ड वगैरह लेकर आओ, तो इसका कुछ तो मतलब या कुछ तो इंटेंशन बनता होगा ना कि आखिर क्या वजह आ गई कि आपने जो है अपने किसी एम्प्लॉय को घूमने फिरने के लिए जो है यात्राएं करने के लिए बोला है और उसके पूरे की पूरी यात्रा को फाइनेंस किया है। तो पॉइंट यह है, ईस्ट इंडिया कंपनी ने इस तरीके की यात्राओं को इसलिए फाइनेंस किया था क्योंकि उनको इंफॉर्मेशन वगैरह चाहिए थी राजमहल हिल्स के बारे में और बाकी जगहों पर जहां पे बुकानन को भेजा गया था वहां पर, ताकि उस इंफॉर्मेशन का इस्तेमाल कर कर वो जो करना चाहते हैं वो कर सकें। और बुकानन से ये बोला गया था कि जो इंफॉर्मेशन हमें चाहिए है वो सारी की सारी भैया तुम्हें कलेक्ट कर कर लानी है। तो जा बुकानन जा, जी ले अपनी जिंदगी नहीं हो रहा है यहाँ पे कि बुकानन फिर यहाँ से दौड़ लगा के जाएंगे और राजमहल हिल्स जो है वो हमारा शाहरुख खान की तरह हाथ खोल के खड़ा है और वो पकड़ लेंगे और ट्रेन में चढ़ जाएंगे। ऐसा कुछ नहीं हो रहा है। यहां पर हो क्या रहा है, यहां पर हो ये रहा है, ईस्ट इंडिया कंपनी को चाहिए है कुछ सर्टेन इंफॉर्मेशन। बुकानन इस पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करने के लिए एक सही आदमी है या सही आदमी उनको लगा जिस तरीके का उसका कंडक्ट या बिहेवियर और पर्सनालिटी थी, और उसके बेसिस पे उन्होंने बोला कि घूम कर आओ, फाइनेंस हम करेंगे, मगर जहां घूमने जा रहे हो वहां की इंफॉर्मेशन वगैरह कलेक्ट कर कर लाओ, ये सारी इंफॉर्मेशन हमें चाहिए, ये सारी की सारी इंफॉर्मेशन तुम हमें कलेक्ट कर कर ला कर दोगे। इस कारण से बुकानन ने ये सारी यात्राएं करी और इन सारी यात्राओं का यात्रा वृतांत लिखा या फिर ये सारा का सारा अकाउंट जो है वो लिखकर तैयार किया था। चलें जी आगे बढ़ते हैं। इनफैक्ट बुकानन को स्पेसिफिक इंस्ट्रक्शन दिए गए थे कि तुम्हें क्या चीजें रिकॉर्ड करनी है और क्या चीजें जो है तुम्हें देखनी है, किन चीजों के ऊपर तुम्हें स्पेशल एम्फेसिस वगैरह देना है। तो Buchanan has specific instruction about what he had to look for and what he had to record. ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। हम लोग आगे देखेंगे कि इसने किन चीजों को देखा और किन चीजों को रिकॉर्ड किया, मगर इसने उन चीजों को इसलिए देखा या इसलिए रिकॉर्ड किया क्योंकि उसको अच्छा लगा, उसको मजा आया, उसके मन में इच्छा थी, ऐसा कुछ नहीं है। बुकानन ने उन सारी चीजों को जिनको उसने देखा और जिनको उसने रिकॉर्ड किया अपने यात्रा वृतांत में, जिनका जिक्र किया, वो इसलिए देखा या इसलिए उनका जिक्र किया क्योंकि वो बाकायदा स्पेसिफिक इंस्ट्रक्शन थे। आपको क्या करना है, क्या नहीं करना, आपको क्या चीजें रिकॉर्ड करनी है, क्या चीजें रिकॉर्ड नहीं करनी है, क्या देखना है, क्या नहीं देखना, और किस तरीके से या किन नजरों के साथ में देखना, ये सारे स्पेसिफिक इंस्ट्रक्शन बुकानन को पहले से मिले हुए थे। और अकेला तो ये गया नहीं था, ऐसा भी नहीं था कि अकेला आपका बैग उठा के और हाथ में एक सेल्फी स्टिक लेके घूमने निकल गया, ऐसा नहीं हुआ था। साथ में बहुत से लोग भी गए थे इसकी मदद के लिए, इसके साथ में इसके कुछ सपोर्टिंग स्टाफ भी गए थे, कुछ हेल्पर भी गए थे, कुछ आपके सिपाही भी भेजे गए थे ताकि प्रोटेक्शन दिया जा सके और कोई हमला ना कर दे। ये सारी चीजें जो है की गई थी।
तो जब ये सारी इंफॉर्मेशन के साथ में, सारे इंस्ट्रक्शंस के साथ में और सारे आपके लोगों के साथ में जब ये भाई जो हैं अपने अलग अलग विलेजेस वगैरह में पहुंचते हैं, खासतौर पे जब पहाड़ियों के विलेजेस वगैरह में पहुंचते हैं अपने पूरे के पूरे सपोर्ट स्टाफ वगैरह के साथ में, तो और जिस तरीके की हरकतें ये वहां पे कर रहे हैं कि अब ये जिन चीजों को देख रहे हैं, जिन चीजों को रिकॉर्ड कर रहे हैं, उसके बेसिस पर इमीडिएटली वहां के जो लोग थे उन्होंने इनको सरकार के एजेंट के तौर पर जो है परसीव किया, जो कि गलत भी नहीं था। कायदे से तो ये सच बात है कि ये जो आपका अंग्रेज सरकार थी या अंग्रेज सरकार के मुलाजिम तो ये थे ही, तो मगर जिस तरीके की हरकतें वहां पर जाके ये कर रहे हैं कि चीजों को रिकॉर्डिंग कर रहे हैं और एक पेंटिंग बना रहे हैं, कोई कुछ कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है, तो जैसे ये लोग किसी गांव में जाके ये सब करते थे या पहुंचते ही थे तो इनके अपीयरेंस से, उनके हुलिये से, उनकी हरकतों से लोग इनको इमीडिएटली जो है परसीव कर लेते थे कि ये सरकार का आदमी है, सरकार का एजेंट है। और सरकार को लेकर लोगों के मन में राजमहल हिल्स के पहाड़िए हो गए या 1855-56 की रिवोल्ट के बाद में आप अगर संथल की बात भी कर लोगे तो इन लोगों के कुछ बहुत अच्छे कह सकते हैं कि आप भावनाएं वगैरह इनकी थी नहीं अंग्रेजों के प्रति। तो यहां से बुकानन ने जो ये बात लिखी है कि मेरे को लोग मेरे से बात ही नहीं करते हैं, अनफ्रेंडली हैं, सारी चीजें इसलिए भी हो रही थी क्योंकि उनकी मेमोरीज वगैरह इनके ईस्ट इंडिया कंपनी को लेकर बहुत खट्टी थी और इन लोगों के लिए इनके मन में एक ख्याल था कि सरकार के आदमी है तो जो भी चीज कर कर जाएंगे उससे हमारा नुकसान होगा, सरकार हमारे ऊपर कुछ ना कुछ एक्शन वगैरह लेगी। अब इस चीज को हम लोग एक और चीज से जोड़ते हैं। जैसे जैसे ईस्ट इंडिया कंपनी एक्सपैंड करती जा रही थी और इसका कंट्रोल बढ़ता चला जा रहा था इलाकों के ऊपर, और इसका जिन इलाकों में पहले से कंट्रोल था वहां पर इसकी पावर या कंसोलिडेट होती चली जा रही थी, तो ईस्ट इंडिया कंपनी ने फिर जैसे ही किसी इलाके पे कब्जा किया और उस पर उसकी पकड़ मजबूत हुई, उसका ऑब्जेक्टिव यह रहता था कि कुछ भी करके इस इलाके की मदद से अपने को अपना ट्रेड जो है उसको अपने को या फिर अपना जो कॉमर्स है उसको बढ़ाना है और अपनी रेवेन्यू वगैरह जो है वो इंक्रीज होना चाहिए। इसके लिए वो लोग ये कोशिश करते थे कि जो भी नई जगह इनके कंट्रोल में आई है वहां पर जो नेचुरल रिसोर्स आपको मिल रहा है उसको किसी भी तरीके से एक्सप्लॉइट किया जाए। अब ये नेचुरल रिसोर्सेज के एक्सप्लॉइटेशन वगैरह के लिए ये लोग करते ये थे कि लैंडस्केप्स वगैरह जहां जो भी है उनकी सर्वे वगैरह करवाते थे। मतलब जैसे उन्होंने लेट से मध्य भारत का एक इलाका जीत लिया, एक बार उस इलाके को जीत लिया, वहां के जितने लोग थे उनको रेजिस्ट वगैरह कर रहे थे सबको निपटा दिया। अब यहां पर शांति है और इनकी पावर कंसोलिडेट हो गई है, लोगों ने इनकी पावर को एक्सेप्ट कर लिया कि अंग्रेज बहादुर आके बैठ गया। अब ये लोग ये करेंगे कि इस पूरे के पूरे इलाके में सर्वे पार्टी भेज देंगे और वो बोल देंगे कि पता कर कर आओ कि यहाँ पे कौन कौन से नेचुरल रिसोर्सेज हैं और कितनी मात्रा में है, कहां कहां पे बिखरे हुए हैं, और सारी इंफॉर्मेशन डिटेल में लेकर आओ, सारा, सारा सर्वे कर कर लाओ। एक बार जब इनको यह पता चल जाता था कि कौन सा नेचुरल रिसोर्स है, कहां है, कितनी मात्रा में है, उसके बेसिस पर फिर ये लोग ये करते थे कि ये पूरे के पूरे नेचुरल रिसोर्स का किस तरीके से एक्सप्लॉइटेशन किया जाना चाहिए उसका पूरा हिसाब किताब या पूरा का पूरा गणित अपना बनाते थे और अकॉर्डिंगली फिर कहीं फैक्ट्री लगा रहे हैं, कहीं पे कुछ कर रहे हैं, कहीं पे उसकी माइनिंग करवा रहे हैं, सारी चीजें जो है हुआ करती थी। इनफैक्ट कई बार इन लोगों ने बाकायदा आपके पूरे के पूरे जो वॉयेजेस वगैरह हैं इनको जो है ऑर्गेनाइज करवाया कि भैया जाओ लैंडस्केप्स वगैरह पे सर्वे करो, बाकी जगहों पे जाके ढूंढो, डिस्कवरी वगैरह करो और पता करो कि कहां पर क्या है जिसका हम लोग उपभोग कर सकते हैं, जिससे हम लोग फायदा उठा सकते हैं। इसी गरज से इन्होंने किया ये कि अलग अलग जगहों पे अपने जियोलॉजिस्ट भेजे, अपने जियोग्राफर्स भेजे, अपने बॉटनिस्ट भेजे, अपने मेडिकल मेंस को जो है भेजा गया कि आप जाइए इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर कर लाइए और उसकी मदद से फिर हम लोग अपना व्यापार वगैरह बढ़ाने की कोशिश करेंगे। तो बुकानन जो था वो इन्हीं लोगों में से एक था जो जियोलॉजिस्ट, जियोग्राफर, बॉटनिस्ट और मेडिकल मैन भेजे जा रहे हैं अलग अलग जगह। हमने पढ़ा था कि बुकानन जो था वो डॉक्टर था, तो बेसिकली मेडिकल मैन था। तो बुचानन या बुकानन जो है इन्हीं लोगों में से एक था जिसको ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपने फायदे के लिए अलग अलग जगहों पर भेजा था। चले जी आगे बात करते हैं। अब यही वजह थी कि अब क्योंकि हमने अब ये देखा कि ईस्ट इंडिया कंपनी क्या चाहती है कि जिस जगह पर भी हमारा कंट्रोल है वहां पे जो भी नेचुरल रिसोर्स है उसके बारे में पता करो ताकि हम लोग उसका एक्सप्लॉइटेशन कर सकें। इसी गरज के साथ में जब बुकानन को बोला गया कि राजमहल हिल्स पर जाओ, ढूंढ ढांड के सब कुछ पता कर कर लाओ, तो बुकानन जहां जहां पर गया, राजमहल हिल्स के जिस जिस इलाके में गया वहां पर उसने ऑब्सेसिवली दो तीन चीजों को ऑब्जर्व किया, उसने दो तीन चीजें ढूंढने की कोशिश करी है और अगर उनको मिल गई है तो वहां पर उसको उसने ऑब्जर्व किया है। पहला क्या, वहां पर जो स्टोन्स हैं और वहां पर जो रॉक्स वगैरह है, बुकानन ने एक तो उनको बहुत ज्यादा ऑब्जर्व किया कि वहां पे पत्थर किस तरीके का है, इस पत्थर में आपको क्या कौन सा मिनरल जो है ज्यादा मात्रा में मिल सकता है, या फिर वहां पर जो रॉक्स वगैरह मिल रहे हैं या जो रॉक्स वगैरह हैं वो किस तरीके के हैं, वहां से किसी चीज की माइनिंग हो सकती है या नहीं, किसी चीज का खनन हो सकता है या नहीं। एक तो बुकानन ने ये सारी चीजें देखी। उसके बाद बुकानन ने यह देखा कि वहां पर जो मिट्टी है उसके कितने स्ट्रेटाज हैं और हर एक जो लेयर वगैरह जो है उसमें क्या क्वालिटीज हैं, क्या क्वालिटी नहीं है, काली मिट्टी है, लाल मिट्टी है, गीली मिट्टी है, सूखी मिट्टी है, रेत का कंटेंट कितना है, इसमें आपका एल्यूवियल सॉइल है, ब्लैक सॉइल है, ये सारी आपकी लेटराइट सॉइल है, सारी की सारी चीजें जो है देखी गई। क्यों ये सारी चीजें बुकानन कर रहा है? क्योंकि उसको कंपनी वालों ने बोला है कि हमें नेचुरल रिसोर्सेज से मतलब है, तुम्हें यहाँ पे जा सिमरन जा जीले अपनी जिंदगी के लिए नहीं भेजा गया है कि तुम मजे मारो वहां पे, घूमो फिरो और पिकनिक मारो और सेल्फियां खींचो, तुम्हें यह करना है घूमो फिरो सब अच्छी बात है, मगर हमारे लिए दो चीजें पता कर कर लाओ, नेचुरल रिसोर्सेज की क्या कहानी है और किस चीज का कितना एक्सप्लॉइटेशन हो सकता है। उसी नतीजे में अलग अलग जगह जहां पर बुकानन गया उसने क्या किया, वहां के पत्थरों को देखा, वहां के पत्थरों में क्या मिनरल्स मिल सकते हैं वो देखा, वहां के रॉक्स को और बाकी सारी पहाड़ियों को देखा और किसी चीज का खनन वहां से किया जा सकता है नहीं उस चीज के बारे में पता किया। मिट्टी के अलग अलग स्ट्रेटास को और अलग अलग लेयर्स को जो है उसने ऑब्जर्व किया ताकि पता चल सके कि यहां पर मिट्टी की क्वालिटी वगैरह क्या है। अब रॉक्स और मिनरल्स वगैरह जो है इनको इतना ज्यादा उसने ऑब्जर्व किया है, उसकी वजह यह थी कि वो इनकी कमर्शियल वैल्यू देखना चाहता था कि यहां पर अगर लेट से कहीं पर अगर आपको आयरन ओर के पत्थर मिल गए, अब अगर बड़ी मात्रा में आयरन ओर मिल गया तो फिर आपको वहां से लोहा मिल सकता है। लोहे के बिना आज की तारीख में अपन लोग जानते हैं कि काम नहीं बनेगा, लोहे से स्टील बनता है, स्टील का 50 जगहों पर इस्तेमाल होता है। तो अगर आपको बैठे बैठाई कहीं पर अगर लोहे की खाने मिल गई या फिर आपको लोहे का एक स्रोत मिल गया तो आप वहां से स्टील वगैरह का जो है आपको एक नॉन स्टॉप सप्लाई की इंश्योरिटी हो जाती है। स्टील ज्यादा आएगा तो आप ऑब्वियस सी बात है आगे निकल जाओगे कमर्शियल प्रोडक्शन में और उससे आपका व्यापार बढ़ेगा। तो इस तरीके से बाकी जो आपके रॉक्स वगैरह या बाकी सारे सोर्सेस थे जिनका कमर्शियल इस्तेमाल हो सकता था उसको भी जो है बुकानन ने तलाशा है। कुछ पर्टिकुलर रॉक्स और मिनरल्स हैं जिनकी मैंने यहाँ पे फोटोग्राफ डाली है, इनमें से जो भी अब रॉक्स और मिनरल्स राजमहल के इलाकों में आपके बुकानन को मिले, उसने सबको ऑब्सेसिवली सर्च किया, सबकी प्रॉपर्टीज को जिक्र जो है लिखा और बकायदा ये तक डाला कि अंग्रेज बहादुर इन पत्थरों का या इनमें मिलने वाले मिनरल्स का इस्तेमाल कर सकता है या नहीं कर सकता, कर सकता है तो कितने लेवल तक कर सकता है। वो सारे जो आपके अलग अलग पत्थर हो सकते हैं मिनरल्स वगैरह जिसमें होते हैं, मैंने उनकी फोटोग्राफ डाल के यहाँ पे यही चीज इंडिकेट करने की कोशिश करी। चले आगे बढ़ते हैं। अब खास तौर पर जब भी ये बुकानन कहीं जाता था और उसको नए नए पत्थर मिलते थे, तो जिन चीजों की ये खास तौर पर जो है देखने की कोशिश करता था, या जिन चीजों को ये खास तौर पर किसी भी पत्थर को या किसी भी रॉक को ऑब्जर्व कर कर ये जो ढूंढता था कि उसमें मिल जाए, या तो उसको आयरन ओर की तलाश रहती थी कि किसी तरह से ये पता आयरन ओर मिल जाए, या फिर माइका या ग्रेनाइट या सॉल्ट पीटर या सॉल्ट पैटर, जो भी ये इनमें से जो पर्टिकुलर आपके मिनरल्स वगैरह ये जो है इनको ढूंढने की कोशिश किया करता था। साथ ही साथ ये भी ऑब्जर्व करता था कि यहां पे जो लोकल प्रैक्टिसेस वगैरह हैं सॉल्ट मेकिंग की और आयरन ओर माइनिंग की, वो किस तरीके से हैं। यही चीजें जो है वो क्यों ढूंढ रहा था, इसकी वजह यह थी कि ईस्ट इंडिया कंपनी एक्सक्लूसिवली इन सारी चीजों का व्यापार किया करती थी ये, और उनके व्यापार को बढ़ावा होगा अगर इन सारी चीजों को वो ढूंढ लेता है कहीं पर, उनका एक्सप्लॉइटेशन वगैरह किया जा सकता है। इसलिए जहां जहां पे वो गया और जिन जिन रॉक्स को उसने ऑब्जर्व किया, उसकी कोशिश रहती थी या तो आयरन ओर मिल जाए उसमें, या माइका मिल जाए, या ग्रेनाइट मिल जाए, या सॉल्ट पैटर्न मिल जाए। अगर मिल गया आयरन ओर तो कितनी मात्रा में मिला ये देखा जाए, उसके बेसिस पे फिर ये अंदाजा लगाया जाए कि कमर्शियल एक्सप्लॉइटेशन हो सकता है कि नहीं हो सकता। साथ ही साथ अब अगर वो यहां पर जो लोग रहने वाले लोग हैं उनकी जो लोकल प्रैक्टिसेस हैं, जिसकी मदद से या तो वो नमक बना रहे हैं या फिर वो आयरन ओर की माइनिंग कर रहे हैं, वो इसलिए ऑब्जर्व करता था, उससे उसको दो बातें पता चलती थी, नमक बन रहा है तो किस तरह से बन रहा है और कितनी मात्रा में बन रहा है। अगर उसको मात्रा समझ में आ गई कि अंटशंट मात्रा में यहां पे नमक है, मतलब यहां पे कमर्शियल एक्सप्लॉइटेशन हो जाएगा। इन आदिवासियों को तो बेचारों को पता नहीं है, ये तो सिर्फ उतना ही लेते हैं जितना इनकी जरूरत है। इसी तरह से अगर उसने यहां पर यह देखा कि ये लोग पत्थर वत्थर पिघला के, ये आपके जो पत्थरों की स्मेल्टिंग की मदद से जो आयरन ओर वगैरह है उसको पिघला कर अगर ये लोग इसमें से लोहा निकाल रहे हैं, तो किसी एक पत्थर या दो पत्थर के ढेले से जितना आयरन निकल कर आ रहा है उसके बेसिस पर अंदाजा लग जाएगा कि यहां पर जो आयरन, यहां पे जो आपके रॉक्स हैं उसमें आयरन कितनी मात्रा में। अगर अंट शंट मात्रा में है तो फिर इसका मतलब है यहां पे फैक्ट्री लगनी चाहिए, या फिर यहां से माइनिंग कर कर अपन आयरन ओर लेकर जा सकते हैं और उससे अपन फैक्ट्री लगा के आयरन निकाल सकते हैं। फायदा आपको होगा क्योंकि बड़ी मात्रा में आपको आयरन का बैठे बैठाए एक स्रोत मिल गया। आदिवासी तो बेवकूफ है, इनको तो ज्यादा कुछ पता नहीं है, ये सिर्फ अपने काम की मात्रा में निकाल रहे हैं। मगर अगर हम लोग आ गए तो हम लोग यहां पर एक्सप्लॉइटेशन कर करके कर करके कर करके खा जाएंगे और खाली कर देंगे। तो ये जो इनकी थी एक पर्टिकुलर ऑब्जेक्टिव थी। अब आयरन ओर वगैरह जो है जनरली इस तरीके का दिखता है, आपका लाल पत्थर होता है क्योंकि वो पूरी केमिस्ट्री वगैरह है उसमें कि वो ऑक्सीडेशन एंड ऑल that, मगर लाल कलर का आपको पत्थर दिखता है अगर आयरन ओर होता है या उसमें बड़ी मात्रा में आयरन होता है। अगर आपका माइका है तो फिर वो कुछ इस तरीके से दिखता है क्रिस्टल जैसा। अगर ग्रेनाइट है तो वो इस तरीके का होता है। अब ये ग्रेनाइट का सिर्फ एक प्रकार है, और भी पचासों तरीके के ग्रेनाइट होते हैं, बस ये थोड़ा कॉमन है इसलिए मैंने इसकी फोटो डाल दी।
या फिर अगर सॉल्ट पेटर है या सॉल्ट पीटर है तो इस तरीके का दिखता है। तो इस तरीके से आपको अलग अलग तरीके के जो मिनरल्स जो बुकानन ढूंढा करता था उन सब की मैंने फोटोग्राफ्स यहां पर दिखाई हैं, और वो लोगों की लोकल प्रैक्टिसेस को ऑब्जर्व करता था कि क्यों वो किस तरह से सॉल्ट बना रहे हैं और किस तरह से आयरन और माइनिंग कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं वो भी मैंने आपको बता दिया। चले आगे बढ़ते हैं। अब एक बात और है कि जब बुकानन किसी जगह पर पहुंचा और उसने उसके लैंडस्केप्स के बारे में बातचीत करना शुरू करी, उसने बताना शुरू किया कि यहाँ पे लैंडस्केप ऐसा है, वैसा है, ये है, वो है। इस तरीके से जब उसने ये बताना शुरू किया कि लैंडस्केप किस तरीके का है, या फिर जब उसने किसी जगह के लैंडस्केप का डिस्क्रिप्शन किया, तो एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात निकल कर आती है। अब जैसे आप अगर कहीं पर जाओगे तो आप लैंडस्केप ऐसे बताओगे कि यहाँ पे पेड़ है, यहाँ पे आपकी झील है, बढ़िया हवा चलती है, पेड़ पक्षी हैं, ऑल that. ये एक जनरली किसी जगह का डिस्क्रिप्शन करने का एक तरीका होता है। बुकानन की जो आपका पूरा जो लैंडस्केप का डिस्क्रिप्शन है वो थोड़ा सा अलग है। अलग इस तरीके से है कि बुकानन जहां जहां गया और उसने जहां जहां लैंडस्केप का डिस्क्रिप्शन किया, उसने सिर्फ ये नहीं बताया कि लैंडस्केप में उसने क्या देखा था। He not only describe what he saw and what landscape was like, मतलब उसने सिर्फ इतना ही नहीं बताया कि उसने क्या देखा और लैंडस्केप किस तरीके का था, जो जनरली किया जाता है कि यहां पर चार लोग बैठे हुए हैं, वहां पे आपका हुक्का गुड़गुड़ आ रहा है, वहां पे हवा चल रही है, पीछे पक्षी हैं, यहाँ पे जंगल है और यहाँ पे रोड से गाड़ियां जा रही हैं, ऐसा कुछ नहीं है। इस तरीके का डिस्क्रिप्शन नहीं दिया। ये चीजें उसने थोड़ी बहुत बताई, मगर इसके अलावा उसने और भी चीजें मेंशन करी हैं। उसने एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज जो बताई है वो ये बताई है कि ये जो लैंडस्केप जो मैं देख रहा हूं ये किस तरीके से ट्रांसफॉर्म किया जा सकता है और उसको किस तरीके से आप और ज्यादा प्रोडक्टिव बना सकते हो। बहुत इंटरेस्टिंग पॉइंट है, ध्यान रखना है। आप अगर शिमला मसूरी घूमने जाओगे तो आप ये नहीं बोलोगे कि यार यहां पर किस तरीके से जो है आप फैक्ट्री डाल सकते हो या किस तरीके से आप होटल लगा सकते हो, किस तरीके से ये कर सकते हो वो कर सकते हो। आप अगर अपना यात्रा वृत्तांत लिखोगे तो ये बताओगे मस्त जगह है, खूबसूरत है, मजा आया, आपने यहाँ पर बर्फ के इग्लू बनाए, एक दोस्तों पर आपने बर्फ बर्फ फेंकी, पहली बार जिंदगी में बर्फ गिरते हुए देखी, इंटरेस्टिंग है, मजेदार है, पैसे वसूल होगा, इस तरीके से लिखोगे। मगर सामने वाला क्या कर रहा है, सामने वाला ये नहीं बोल रहा है कि जगह कितनी अच्छी और मैंने क्या देखा, वो साथ ये तो बता ही रहा है, बट साथ ही साथ वो ये बोल रहा है कि किस तरीके से हम लोगों से मेरा मतलब है अंग्रेज या फिर ईस्ट इंडिया कंपनी, किस तरीके से इस जगह को ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं और इसको और ज्यादा प्रोडक्टिव बनाया जा सकता है। साथ ही साथ वो ये भी बता रहा है कि ये जगह या फिर जो जमीन है, अब मिट्टी वो क्यों बार बार जो है किसी जगह की देख रहा था, उसका जवाब कि ये यहां पर जो मिट्टियां मैंने ऑब्जर्व करी हैं, जो अलग अलग लेयर्स जो है सॉइल की, उनको मैंने जब स्ट्रेटास को ऑब्जर्व किया तो उससे अपने को यह भी पता चला है कि क्या क्या क्रॉप यहां पे कल्टीवेट किए जा सकते हैं। तो एक तो ये कि किस तरीके से आप किसी जमीन, ये जो जगह है जिसको मैं देख रहा हूं इसको ट्रांसफॉर्म कर सकते हो, ज्यादा प्रोडक्टिव बना सकते हो। दूसरा ये कि किस तरीके से आप जो क्रॉप्स वगैरह हैं उनको कल्टीवेट कर सकते, कौन कौन से जो क्रॉप्स हैं यहां पर कल्टीवेट किए जा सकते हैं। इसके बाद में अगली चीज बुकानन साहब बताते हैं कि यहां से कौन से पेड़ जो है वो काटे जाने चाहिए और इनकी जगह पे कौन से पेड़ जो है उनको लगाया जाना चाहिए और यहां पे मतलब लगाया जाना चाहिए या फिर लगाए जा सकते हैं। ये सारी चीजें भी जो है आपको यहां से समझ में आती है। कुल मिला के इससे एक बात क्लियर हो जाती है कि बुकानन घूमने फिरने मजे लेने नहीं आया था। बुकानन यहां पे दो चीजें कर रहा था।
जगह को देखो, ऑब्जर्व करो, यहां से क्या निकाला जा सकता है उसके बारे में पता करो, यहां पर क्या लगाया जा सकता है और उससे क्या कमाया जा सकता है उसके बारे में पता करो। तो कुल मिला के ये ईस्ट इंडिया कंपनी के कमर्शियल एक्सप्लॉइटेशन चल रहे हैं। बुकानन यहां पे मजे नहीं मार रहा, बुकानन यहां पे घूमने फिरने नहीं आया हुआ है। तो फिर वही घूम फिर के जो पहली बात मैंने कही थी कि इंस्पाइट ऑफ the fact कि बुकानन के जो अकाउंट है बहुत इंटरेस्टिंग है, बहुत सारी बातें पता चलती है, सब ठीक है, मगर उसके बाद में भी आंखें बंद करके उस पर भरोसा नहीं किया जा सकता। वजह यह है कि at the end of the day वो था ईस्ट इंडिया कंपनी का एक एम्प्लॉय और ईस्ट इंडिया कंपनी के ऑब्जेक्टिव्स पे, डायरेक्शंस पर और उनके इंस्ट्रक्शंस पर काम कर रहा था। चलें जी आगे बढ़ते हैं। तो वही सारी बातें मैंने यहाँ पे जो बताई हैं वही मैंने इसको इसमें लिखा है कि एक बात और अपने को ध्यान रखनी है कि बुकानन की जो प्रायोरिटीज हैं वो लोकल से डिफरेंट थी। उसका असेसमेंट इस बात पे बेस्ड था कि आपका जो ईस्ट इंडिया कंपनी जो है वो कितना ज्यादा कमर्शियल तरीके से इसका एक्सप्लॉइटेशन कर सकती है, और जो आपका प्रोग्रेस का मॉडर्न वेस्टर्न कंसेप्ट है कि फैक्ट्री लगा दो और यहाँ पे आपका टाउन हॉल बसा दो, यहाँ पे आपकी कॉलोनियां बना दो, इस तरीके का जो मॉडर्न वेस्टर्न कंसेप्ट डेवलप हो रहा था कि यही सारी चीजें करोगे तो ही प्रोग्रेस हो सकती है, उसके बेसिस पर जो है ये सारी की सारी बातें बेस्ड थी। इसके अलावा एक चीज और कि यहां पर जो रहने वाले आपके मूल निवासी थे, जिनको वो लोग फॉरेस्ट ड्वेलर कहा करते हैं या फिर वनवासी कहा करते हैं, ये इन लोगों की जिंदगी को लेकर बहुत ज्यादा क्रिटिकल था। इसका कहना यह था कि ये लोग अच्छे से नहीं रहते और ये सब ह्यूमंस के किस्म के इंसान है और ये सारी चीजें। साथ ही साथ उसका कहना यह भी था कि ये जो जंगल है ये घने जंगलों को काटना चाहिए और इनको एग्रीकल्चरल लैंड्स वगैरह में कन्वर्ट कर देना चाहिए। तो कुल मिला के यहां पर आपको कुछ नहीं दिखे तो कम से कम इतना तो दिखना चाहिए कि ईस्ट इंडिया कंपनी की ग्रीड जो है यहां पर साफ झलक रही है। ईस्ट इंडिया कंपनी के मुंह में जो लार आ रही है सारे नेचुरल रिसोर्सेज को देख देख कर वो, या फिर जो मुंह में पानी आ रहा है सारे नेचुरल रिसोर्सेज को देख देख कर, वो अपने को समझ में आता है। अब एनसीईआरटी में एक दो जगहों पर बुकानन ने संथल्स के बारे में कुछ लिखा है, कहीं पर कुछ लिखा है, थोड़ा सा हम लोग उसके बारे में बातचीत करेंगे। तो बुकानन ने संथल्स के बारे में क्या किया, क्या कहा है, उसके एक छोटा सा आपको एक्सर्प्ट जो है एनसीईआरटी में दिया हुआ है, वहीं से मैंने इसे उठाया है, तो वो मैं आपके साथ शेयर करता हूं। बुकानन लिखते हैं कि they are very clever in clearing new lands, यानी कि ये बहुत चालाक हैं अगर जंगलों को काटकर नई जमीन वगैरह बनानी है। बट लिव मीनली, यानी कि बहुत अच्छे से नहीं जीते, एक बहुत नॉर्मल जिंदगी जीते हैं। Their huts have no fence, यानी कि अपनी जो ये झोपड़ियां बनाते हैं उसके चारों तरफ ये फेंसिंग वगैरह नहीं लगाते। And the walls are made of small sticks placed upright, और जो इनके हट्स की दीवारें हैं वो छोटी छोटी लकड़ियों को जोड़कर इन्होंने बनाई है। Close together and plastered within with clay, यानी कि लकड़ियों को जोड़ के साथ में उन्होंने बांध दिया, उसके ऊपर फिर आपका मिट्टी वगैरह की मदद से प्लास्टरिंग वगैरह करके उन्होंने जैसे तैसे अपनी हट वगैरह बना के तैयार करी और उसके चारों तरफ अपनी बाउंड्री वाउंड्री या फेंस वगैरह कुछ नहीं बनाया। They are small and slovenly, छोटी छोटी आपकी ये हट्स हैं और रहने के हिसाब से अगर देखा जाए तो बहुत अच्छी नहीं है। एंड टू फ्लैट रूफ्ड, और इनकी जो आपकी रूफ वगैरह है वो बहुत ज्यादा पॉइंटेड नहीं है, जैसे जनरली अपनी जो ये इस तरीके की अपन पॉइंटेड रूफ्स बनाते हैं वैसी नहीं होके, बुकानन का कहना यह है कि इनकी जो है वो कुछ इस तरीके से फ्लैट रूफ्स वगैरह आपको देखने को मिल रही हैं। ठीक है जी।
With little arc, यानी कि इसमें बहुत ज्यादा ऊपर की तरफ में आपको इस तरीके से पॉइंटेड चीजें देखने के लिए नहीं मिल रही हैं, इस तरीके की हट्स वगैरह बनाई हुई हैं। अब यहां पर दो बातें निकल कर आ रही हैं। हालांकि बुकानन जो है वो ये तो देख पा रहा है कि संथल जो है वो आपका काम के हैं, यानी कि फॉरेस्ट वगैरह कटवाना है तो कटवाना आपको संथल से ही पड़ेगा क्योंकि यही लोग काम के हैं, मगर साथ ही साथ उसका जो एक कंटेम्प्ट है या फिर आप कह सकते हैं जो क्रिटिसिज्म है उनकी जिंदगी को लेकर या जो उनको सब ह्यूमन मानने को लेकर जो उसका अपना एक परसेप्शन है वो यहां पर साफ साफ जो है उसकी बातों से झलक रहा है। चलें आगे बढ़ते हैं। इसके बाद में आपका जो सेटल्ड कल्टीवेशन हुआ है, इसके बाद में जो आपका क्लियरेंस हुआ है फॉरेस्ट का और जो सेटल्ड कल्टीवेशन हुआ है उसके बारे में बुकानन साहब क्या कहते हैं वो थोड़ा सा हम लोग देखेंगे। Passing through one village in the lower Rajmahal hills Buchanan wrote, यानी कि अब एक राजमहल हिल्स के जो लोअर हिल्स वगैरह हैं, राजमहल हिल्स के जो आपके लोअर हिल्स के इलाके हैं, वहां से जब बुकानन गुजर रहा है तब एक आपके गांव से जाते वक्त वो बुकानन बोलते हैं, in view of the country, the view of the country is exceedingly fine, यानी कि आपका जो ये देहात का और ये जो जंगली इलाका है इसका जो पूरा व्यू है वो बहुत बढ़िया है। The cultivation specially the narrow valleys of rice winding in all direction, यानी कि जो हम लोग यहाँ पे कल्टीवेशन वगैरह करवा रहे हैं जंगल कटवा के, वो भी यहाँ पे दिख रहा है कि चारों तरफ आप जो आपकी जंगल है वो काट काट के आपने चावल के या धान की खेती वगैरह के खेत वगैरह बनाना शुरू कर दिए, हर तरफ दिख भी रहे। The cleared lands with scattered trees and the rocky hills are in perfection and that is wanted in some all that is wanted is some appearance of progress in the area and a vastly extended and improved cultivation of which country is highly susceptible। यानी कि यहां पर कुल मिला के सारे डिस्क्रिप्शन से एक बात निकल कर आ रही है कि सामने वाला बोल रहा है कि हाँ जंगल वंगल है, बढ़िया दिख रहा है, सब ठीक है, बट अपन लोगों ने यहाँ पे जो जंगल कटवा के चावल की खेती करवाना शुरू करवाई है वो भी आपको समझ में आ रही है, और यहां पर और ज्यादा जो है जंगलों को कटवा कर और ज्यादा कल्टीवेशन करवाओ और ज्यादा यहां पर प्रोग्रेस वगैरह जो है दिखनी चाहिए। और प्रोग्रेस का मतलब क्या है, फैक्ट्री लगवा दो और ज्यादा जो है जंगल कटवा दो और यहाँ पे जो है आपका खेती वगैरह के हिसाब से और ज्यादा आपके चावल के खेत वगैरह बनवा दो, सारी चीजें। इसके अलावा ये लिखते हैं plantation of asan and palas for tesar and lac should occupy the place of woods to a great extent and as the demand will admit। पहले तो ये समझ लेते हैं कि ये आसान, पलास और तेसर हैं क्या। तेसर बेसिकली एक सिल्क होता है, और तेसर जो है ये आपका एक सिल्क होता है और उस सिल्क के जो कीड़े होते हैं उनके प्लांटेशन की बात हो रही है। आसान और पलास वगैरह जो है ये सब लगा, ये आपके ऐसे पेड़ वगैरह हैं जिसपे रेशम के कीड़े वगैरह होते हैं जिनको तेसर बोला जाता है और तेसर से आपका तेसर सिल्क बनता है। एक तो उसके पेड़ वगैरह लगाने की बात हो रही है और लाख के जो है वो पेड़ लगाने की बात हो रही है। जितना आपकी डिमांड बढ़ेगी उस हिसाब से आप धीरे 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 ये पेड़ लगाते जाइए। क्यों? क्योंकि इनकी मदद से रेशम निकाला जाएगा और दूसरी चीजें बनाई जाएंगी जिसका हम लोग कमर्शियल एक्सप्लॉयटेशन वगैरह कर सकते हैं। The remainder might all be all cleared. इसके अलावा अगर कहीं पर और जो आपको फॉरेस्ट वगैरह दिख रहा है उसको सबको साफ कर दो और जितना हो सकता है उतना कल्टीवेशन करवाओ। While what is not fit for the purpose might rear palmyra and mahua.
यानी कि अब इसके अलावा वो सारा जंगल जिस पे कल्टीवेशन किया नहीं जा सकता उस पे आप चाहो तो महुआ और पलमीरा के पेड़ लगे छोड़ दो और उस पे आदिवासी जो अपनी जिंदगी काटते हैं उसके हिसाब से रहने दो। मतलब भाई का कहना यह है कि इतना बड़ा इलाका है, इसमें मैं अब जब अंदर एंटर करता हूं तो जंगल वंगल मुझे देखने को मिल रहा है। पहली दो तीन लाइनों में ये बात समझ में आती है, मगर जो जंगल कटवा कटवा के हम लोग इधर उधर आपकी चावल की खेतियां करवा रहे हैं वो भी जो है आपको नजर आ रहा है। फिर ये कहते हैं कि आपको यहां पर अपनी जो सिल्क वगैरह की रिक्वायरमेंट है उसके लिए जो पेड़ कटवाने हैं वो जितना आपकी रिक्वायरमेंट है उस हिसाब से आप धीरे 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 बढ़वाते चले जाओ। इसके अलावा वो सारी जमीन जो बचती है जिसके ऊपर आप ये सब नहीं करवा सकते उसको आप एज it is छोड़ दो और उस पर आदिवासी अपने हिसाब से जैसे जीना चाहते हैं वैसे उनको रहने दो। ये कुल मिलाकर यहां से फिर जो है ईस्ट इंडिया कंपनी का जो कमर्शियल ग्रीड है वो हमको समझ में आता है और इससे ये बात क्लियर हो जाती है कि ईस्ट इंडिया कंपनी ये सारे सर्वेज वगैरह करवा के सिर्फ एक चीज में इंटरेस्टेड थी कि हिंदुस्तान के नेचुरल रिसोर्सेज को किस तरीके से लूटा जाए, हिंदुस्तान के जो यहाँ पे आपके जो रहने वाले बाशिंदे हैं उनसे उनकी ये जो अकूत संपत्ति है जो आपको नेचर के फॉर्म में मिली है उसको कैसे लिया जाए, किस तरह से उनकी जमीनों को हड़पा जाए, प्रॉपर्टीज पे कब्जा किया जाए और अल्टीमेटली सारा एक्सप्लॉइटेशन कर करके कर करके कर करके ईस्ट इंडिया कंपनी के कॉफर्स या ईस्ट इंडिया कंपनी की तिजोरियों को जितना हो सके उतना ज्यादा मात्रा में भरा जाए। बुकानन के सारे अकाउंट से in spite of the fact की बहुत इंपॉर्टेंट है, in spite of the fact कि बुकानन के अकाउंट से हमको बहुत कुछ पता चलता है, in spite of the fact कि उस वक्त के इतिहास के बारे में लिखे हुए कुछ गिने चुने डॉक्यूमेंट्स में से बुकानन का अकाउंट एक अकाउंट है, मगर उसके बाद भी बुकानन के अकाउंट पर आंख बंद कर कर भरोसा नहीं किया जा सकता, क्योंकि अंत में वो था तो ईस्ट इंडिया कंपनी का एम्प्लॉय और साफ दिख रहा है कि यहां उसके घूमने फिरने का, मजे करने का मतलब सिर्फ एक था कि किसी भी तरीके से ईस्ट इंडिया कंपनी तक ये रिपोर्ट पहुंचाई जाए कि इस इलाके का कितना ज्यादा दोहन, कितना ज्यादा शोषण, कितना ज्यादा एक्सप्लॉइटेशन किया जा सकता है। So with this we come to the end of the session. आज के सेशन में हम लोगों ने ये देखा कि जो बुकानन घूमने फिरने निकले थे राजमहल हिल्स में, तो इनके घूमने फिरने की क्या वजह थी, ये जो सारी की सारी यात्राएं की गई हैं इसका ऑब्जेक्टिव क्या था, किसने पैसे दिए थे, क्या फाइनेंस किया था। बुकानन जब घूमने फिरने निकले और ये सारी यात्राएं करी तो यात्रा वृतांत जो लिखे गए थे वो किन बातों को ध्यान में रख के लिखे गए थे, कमर्शियल एक्सप्लॉइटेशन किस लेवल पर चल रहा था, और ultimately in spite of the fact कि ये सारा रिकॉर्ड हमको काफी कुछ बताता है, उसके बाद भी किन बातों को ध्यान में रखते हुए हमको ये रिकॉर्ड पढ़ना चाहिए, ये सारी चीजें हम लोगों ने यहां पर देखकर खत्म करी है। इसी के साथ में जो एकदम शुरुआती लेक्चर में मैंने आपको बोला था कि कॉलोनियलिज्म एंड कंट्री साइड को समझने के लिए हम लोग तीन एग्जांपल्स लेंगे, बंगाल के जमींदारों का, दूसरा आपके राजमहल हिल्स में संथल्स और पहाड़ियाज और संथल्स का, और तीसरा आपका डेक्कन में जो रिवोल्ट वगैरह हुई है उसका। तो उसमें से दो हिस्से अपने पढ़ के अपन ने खत्म कर दिए, बंगाल के जमींदार निपटा दिए अपन ने, और जिस तरह से ईस्ट इंडिया कंपनी ने निपटा दिए थे। दूसरा अपन लोगों ने ये आज की तारीख में पहाड़ियाज और संथल्स को निपटा दिया है, ये टॉपिक भी अपना पूरा हो गया है। अब जो नेक्स्ट लेक्चर अपना रहने वाला है उससे हम लोग दक्कन में जो रिवोल्ट हुआ था ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ उस 1875 के आसपास में, उसको हम लोग समझेंगे, उसको हम लोग पढ़ेंगे और उसकी मदद से हम लोग एनालाइज करने की कोशिश करेंगे कि पश्चिम के इलाके जो हैं या फिर नीचे की तरफ में जो आपका वेस्ट, आप कह सकते हैं साउथ वेस्टर्न इलाकों में किस तरीके की कहानी ईस्ट इंडिया कंपनी के टाइम पीरियड में चल रही थी बॉम्बे प्रोविंस वगैरह में। अभी तक पूरा अपन ने पूर्व की बात कर ली है, पूर्व में आपका बंगाल और सारी इलाके, अब हम लोग महाराष्ट्र के पोर्शंस वगैरह की तरफ नेक्स्ट लेक्चर में मूव करेंगे, मगर वो सारी बातें होंगी आपके अगले लेक्चर में या फिर अगले एपिसोड में जब हम लोग नेक्स्ट टाइम मिलेंगे। खत्म करने के पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा, आप लोग magnet brains की हमारी वेबसाइट पर जाएं, क्लास 1 से लेकर class 12 तक सारा एजुकेशन यहां पर आपको फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कराया जाता है। हिंदुस्तान के सबसे बढ़िया एजुकेटर्स यहाँ पर आपको मिलेंगे, सारे के सारे कोर्सेज डिटेल में बनाए गए हैं, इस तरीके से कोर्सेज को डिजाइन किया गया है, इस तरीके से सिलेबस वगैरह बनाया गया है, इस तरीके से जो है इन चीज़ों को किया गया है कि आप लोगों को किसी तरीके से कोई दिक्कत ना आए, पढ़ के सब कुछ समझ में आए, अच्छे तरीके से आप लोग इन सारी चीज़ों को ग्रास्प कर सकें, ज़्यादा नॉलेज हासिल कर सकें, एग्जाम्स में अच्छा परफॉर्म कर सकें और एक बेहतर इंसान बनकर अपने जीवन में प्रोग्रेस और प्रॉस्पेरिटी के रास्ते पर निकल सकें। तो इसी नोट पर I would be calling it the day and concluding the lecture. ध्यान रखें, पॉजिटिव रहें, बिल्कुल अपना जोर शोर से और जोश के साथ में पढ़ते लिखते रहें, एग्जाम्स में अच्छा परफॉर्म करें, अपने लिए खुशियां और अपने माता पिता के लिए गर्व लेकर आएं और तरक्की के साथ में जीवन के रास्ते पर आगे बढ़ते चलें। Thank you, जय हिंद।